नमस्कार स्टार स्टिल में आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं बुद्ध ग्रह और मंगल ग्रह के गोचर के बारी में एक जून दो हजार एकिस को बुद्ध ग्रह पस्चिन में अस्त होंगे और अगले दिन यानेगी ठीक दो जून को मंगल ग्रह करक राशी में प्रविश करेंगे और इसके साथ ही बुद्ध ग्रह भी व्रिस राशी में जाएंगे आए जानते हैं इस गोचर का राशी उपर क्या प्रभाव पड़ेगा सबसे पहले हम आपको बता दें कि हम एक सामान निफल की बात कर रहे हैं यदि आप अपनी ब्यक्तिकत कुंडली का हमारे साथ बिश्लेशन करवाना चाहते हैं तो आप हमें किसे भी वक्त कॉल कर सकते हैं हमारा फोर नंबर है 8588-00-9900 और हमारी वेबसाइड है www.starstelle.com आप हमारी वेबसाइड के मादियम से भी हम से जुड़ सकते हैं और पसंदिदा जुट्सा चालजी के साथ अपोइंटमेंट ले करके बात कर सकते हैं तो आए हम बात करते हैं सबसे पहले मेस रासी के बारे में मेस रासी के जाटको ग्रहूं के इस गोचर के प्रभाव से मन में नकारतबंग विचार हावी हो सकते हैं और इसका प्रभाव आपके कारेछीत पर पढ़ सकता है ध्यान दें घरेलू सदस्यों की सला से आगे की योजना बनाएं और अनावस्य खर्चों में बड़ोत्री हो सकती है इसे रोकने का प्रयास करें जीवन साथी से विचारों का तालमेल भिगर सकता है जबकि प्रेम संबंद पूर्ववद चलेंगे अब बात करते हैं व्रिस्रास के बारे में व्रिस्रास के जादकों ग्रहों के इस गोचर के प्रभाव से अपने भाईयों इस्त मित्रों और सहयोगियों से मिल रहे सहयोग में कमी आ सकती है आप जो भी काम करें अपने बलबूते पर करें ध्यान रहे बड़ी जिम्मेदारी के काम दूसरों को सौपना समझदारी नहीं होगी प्रियाजन के शमक्स अपना प्रभाव जमाने के लिए उनकी पसंद का काम करें और उन्हें कुछ भी उपहर भेंट करें बच्चों की जरूरतों को पुरा करें और उन्हें नजरंदाज ना करें बात करते हैं मिथुन रासी के बारे में मिथुन रासी के जातक हो ग्रहों के इस गोचर के प्रभाव से हैं कारे छित्र में कारभार बढ़ सकता है परन्तु साधनों का सही इस्तिमाल करके आप अपने काम को और भी आसान बना सकते हैं भागे के भरोसे रहकर निवेस ना करें यदि परिजनों के साथ कहीं घुमने का प्रोगराम हो तो कीम्ती सामान का आपको ध्यान रखना होगा दिन चर्या में बदलाव लाकर आनंद का अनुभव किया जा सकता है और प्रेम संबन्दों के मामले में प्रियजन से ज़्यादा अपक्षाएं ना रखें अब बात करते हैं करकरासी के बारे में करकरासी के जातकों ग्रहों के इस गोचर के प्रफाव से मन में भ्रह्म की इस्तिति और क्रोध की अधिक्ता रहेगी सिग्रता और आवेश में लिए गए निर्णाय परिशानी में डाल सकते हैं योजनाओं का लाव उठाने के लिए सुनी योजित ढंग से काम करना होगा पारिवारिक सदस्यों के साथ खुल कर बात करें इससे एक दूसरे की भावनाओं को समझने में मदद मिलेगी प्रियजन से आपको अस्चर जनक बेवार की प्राप्ति हो सकती है और रिस्तों में नयापन आएगा बात करते हैं सिंग रासी के बारे में सिंग रासी के जातकों ग्रहों के इस गोचर के प्रवाव से नकारत्मक परिश्थितियां उत्पन हो सकती है परन्तु सावधानी रखने से हर परिशानी का समाधान निकल आएगा दिखावे में आकर अनावस्यक बै करने से खुद को रोकना होगा घर के बड़े सदस्य द्वारा दी जाने वाली सला से आर्थिक लाव की प्राप्ति होगी प्रियजन का ध्यान रखे और उनकी भावनाओं की कद्र करें अब बात करते हैं कन्यारासि के बारे में, कन्यारासि के जातकों ग्रहों के इस गोचर के प्रभाव से घरेलू जरूरतों को पूरा करने में कुछ दिक्कत महसूस होगी, घर परिवार का वातावरन अच्छा रहेगा परन्तु मन में गुप्त भई रहेगा, बच्चों की बातों से मनोबल बढ़ेगा कार्षित्र में लाव प्राप्ट करने के लिए गलतियों को न दो राहें और अपने सहयोग्यों की बात का भी समान करें। अब बात करते हैं तुलारासी के बारे में, तुलारासी के जातकों ग्रहों के इस गोचर के प्रफाव से परिवार में चल रहा तनाओ नया मोड ले सकता है, यदि आप घर के मुख्या हैं तो आपको सोच समझ कर निर्णे लेने होंगे, वारतल आपके समय सब्दों पर ध्या के लिए तोड़ी और प्रतिक्षा करने पड़ सकती है, प्रतिस पर्धा का विचार अभी मनंश से आप निकाल दें, बात करते हैं वुरिश्टिक रासी के बारे में, वुरिश्टिक रासी के जातकों ग्रहों के इस गोचर के प्रवाव से बिरोधी बारबार कामें बादर डालने की कोशिस करेंगे कड़ी मेहनत के बाद जीव को पारजन हे तू धन अरजित कर सकेंगे समाजिक कार्यों का दबाव चिंता दे सकता है अतरिक्त जिम्यदारी लेने से बचें घरेलू जरूरतें बढ़ सकती हैं प्रियजन से आकस्मिक ऐसा खुसी का समाचर मिल सकता है जिसकी आपने कलपना नहीं की थी सेध को नजर अंदाज ना करें सेध पर ध्यान दें अब बात करते हैं धनुरासिके बारे में धनुरास के जातकों ग्रहों के इस घोचर के प्रभाव से कारे छेत्र में ज्यादा मेहनत करने की जरूरत पड़ेगी यदि लक्ष की प्राप्ति जल्दी चाहते हो तो काम करने के तरीके में बदलाव लाने की जरूरत है कुछ नए प्रस्ताव किसी पुराने जानकार के माद्यम से मिल सकते हैं घर में किसी सदस्त की सफलता से खुसी मिलेगी और प्रियजन के लिए समय निकालना होगा यदि आप वहन चलाते हैं तो यातायात के नियमों का पालन करें बात करते हैं मकर रासी के बारे में मकर रासी के जातकों गरहों के इस गोचर के प्रवाव से परिजनों की आप से अपक्षाएं बढ़ जाएंगी घर में किसी छोटे सदस्त को आपके मार्ग दर्सन की जरूरत पढ़ सकते हैं जबकि जीवन साथी से बिचारों का तालमेल बिठाने में परिशानी महसुस होगी सांती और सयम से काम लेना होगा जहां तक सवाल कारे छेतर का है तो कारियों में उतार चड़ाव के इस्तिति रहेगी काम को सुचार रोप से चलाने के लिए नीती बना कर आगे बढ़ने क की सला दी जाती है बात करते हैं कुम्ब रासी के बारे में कुम्ब रासी के जातकों ग्रहों के इस गोचर के प्रभाव से कारे छित्र में जिमेदारियां बढ़ेंगी और अपने समान को बनाए रखने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है नौकरी पैसा लोग किसी भी तरह का रिस्क लेने से बचें। आप करते हैं आखरी यानिकी मीन दासी के बारे में। मीन दासी के जातकों, ग्रहों के इस गोचर के प्रभाव से परिजनों के मन में आपके प्रति मत्वहेद पैदा हो सकता है। आपको चाहिए कि ऐसे वातवरण को समझदारी वबुद्धि मत्ता से सुलजाने का प्रियास करें। प्रियोजन के साथ यादगार समय भी देगा। कारे में सहय कर्मियों के साथ मिल जुलकर काम करेंगे तो आपको बिजिस लाब होगा। यदि आपने कोई योजना बना रखी है तो उसे लागू होने तक ऐसी लोगों के बीच में न रखें। जिन पर आपको सक हो या जो लोग आपके काम में अटचन बाधाएं पैदा कर सकते हैं। कोशिश करें कि अपने एहम को खुद पर हावी ना होने दे। यदि अपने यात्रा का प्रशंग बना रखा है तो यात्रा सावधाने से करें और अपने कीमती समान को घर पर रखें या फिर अपनी देखरिंग में ही रखें। किसी अजनवी पर जल्दी विस्वास करना आपको परिसाने में डाल सकता है। अभी हमने बात करी बुद्ध ग्रह और मंगल ग्रह के गोचर के सामने फल के बारे में। यदि आप अपनी कुंडली का विस्वास हमसे करवाना चाहते हैं तो आप हमें किसी भी वक्त कॉल कर सकते हैं। हमारा फोर नमबर है 8588009900 और हमारी वेबसाइड है www.stars.com आप हमारी वेबसाइड के माधियम से भी हमसे जुड़ सकते हैं और पसंद दीदा जुद्ध साचर जी के साथ अपोइंटमेंट ले करके बात कर सकते हैं। आप हमारी इस चनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सेर करें। साथ ही घंटी का बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाली जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँच पाए। आप बने रहें हमारे साथ और देखते रहें www.stars.com नमस्कार स्बस्क्राइब